हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। RPSC college lecturer की जो वांट्स आई है उसमें हिस्ट्री की तकरीबन 50 वैकेंसीज है। उसकी प्रिपरेशन आपको कौन कौन से रिसोर्स मटेरियल से करनी चाहिए उस पर हमने पहला खंड बनाया था। आज सेकंड पार्ट है, सेकंड जो पेपर इसका रहेगा आपका जो ऑप्शनल का, उसमें क्या क्या आपको पढ़ना है और किस तरह से आपकी तैयारी की रीति होनी चाहिए। पहले पेपर में जहां ancient India, medieval India and historiography यानी इतिहास बोध के 3 खंड दिए हुए थे, वैसे ही जो सेकंड पार्ट है उसके अंदर modern India, world history and history of Rajasthan included है। तो सबसे पहले बात करते हैं आधुनिक भारत का जो खंड है आपको उसमें क्या पढ़ना। आधुनिक भारत का जो खंड है उसमें मैं आपको सिलेबस दे रहा हूँ, हिंदी में आपको मिल जाएगा। इसमें अंग्रेजों की और यूरोपीय कंपनियों के भारत आगमन के साथ यानी 15वीं 16वीं शताब्दी से ये प्रारंभ हो जाता है और आखिर तक भारत को आजादी मिलना, अंग्रेजों से जो हमको विरासत मिली वो, राज्यों का एकीकरण कैसे हुआ, संविधान का निर्माण कैसे हुआ, वहां तक के टॉपिक्स इसमें दिए हुए हैं। बहुत सी किताबें इसके ऊपर उपलब्ध है, चाहे वो हिंदी माध्यम कार्यान्वयन की राम लखन शुक्ल की किताब हो, चाहे वो विपिन चंद्रा की किताब हो, चाहे वो वीडी महाजन की किताब हो, दत्त चौधरी मजुमदार की किताबें हो, स्पेक्ट्रम की बुक्स आती है, रेड्डी की बुक्स आती है, बहुत सी किताबें मॉडर्न हिस्ट्री पर लिखी गई है। ग्रोवर एंड ग्रोवर की किताब है, सब्यसाची भट्टाचार्य की किताब है, और भी न जाने कितनी किताबें मार्केट में अवेलेबल हैं। तो इतनी किताबें तो हम कर नहीं पाएंगे। ऐसी किताबें जो रिसोर्स मटेरियल के रूप में आरपीएससी लेता रहा है, जेआरएफ और नेट स्लेट में जिसका प्रयोग किया जाता है, उन किताबों को ही हमको बेसिस बनाना है। पहला पार्ट जब मैंने अपलोड किया तो बहुत से लोगों का मैसेज वगैरह आया कि अन्य किताबों के बारे में उन्होंने पूछा। कोई भी किताब खराब नहीं होती, किसी न किसी किताब का जो है कुछ पार्ट बहुत अच्छा होता है, कुछ पार्ट बहुत खराब होता है, लेकिन हम उन किताबों की बात कर रहे हैं जिनको रिसोर्स मटेरियल के रूप में लिया जाता है, यानी जिन पे सीधे सवाल पूछे जाएंगे, तो हम उन्हीं किताबों पर अधिक फोकस करें। समय बहुत कम है, कम से कम 10 से 12 हमारे रिवीजन होंगे तो हमें चीजें समझ में आएंगी। मॉडर्न इंडिया की बात करें तो पहला जो पार्ट है अंग्रेजों के या यूरोपीय कंपनियों के भारत आगमन, arrival of British and European companies to India, यहां से लेके और 1857 तक का पार्ट है वो ग्रोवर एंड यशपाल की जो किताब है, इंग्लिश में ग्रोवर एंड ग्रोवर की जो किताब है जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है, इसमें अच्छे से दिया हुआ है, इसमें काफी तफसील से दिया हुआ है, तो उसको आप रिफर कर सकते हो। 1857 से लेके और 1947 इवन 1964 तक का जो इतिहास है वो आपको विपिन चंद्रा की मॉडर्न इंडिया जो किताब है और इन ब्लैक स्वान से आती है जो पुरानी एनसीईआरटी है वो करनी है। बहुत ही सरल रीति से लिखी किताब है जो आपको सिलसिलेवार समझ में चीजें आ जाएगी। ये किताब भी 1707 से प्रारंभ हो जाती है विपिन चंद्रा की, लेकिन इतना डिटेल में नहीं दिया हुआ जितना ग्रोवर एंड ग्रोवर की किताब है, यशपाल ग्रोवर की किताब में दिया हुआ है। कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो कि अपडेटेड करने जरूरी है, जिसमें नई नई रिसर्च वगैरह आती रहती है। तो इससे रिलेटेड जिस तरह से एंशिएंट इंडिया में हमने उपेंद्र सिंह की किताब को रेफर किया था, वैसे ही आपको शेखर बंदोपाध्याय की किताब को देखना है। ये किताब थोड़ी सी पढ़ने में जटिल जरूर आपको लगेगी, लेकिन इसमें नई प्रवृत्तियां, नई टेंडेंसीज आपको देखने को मिलेगी। मॉडर्न इंडिया में इतना बहुत है। इसके बाद में संविधान निर्माण कैसे हुआ या फिर जो है राज्यों का एकीकरण कैसे हुआ, ये आपको कोई भी किताब से मिल जाएगा, चाहे वो विपिन चंद्रा की जो है आजादी के बाद के भारत का जो इतिहास है उसमें 64 तक का पार्ट आप देख सकते हो। ये किताबें करने के बाद में आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन निकालिए। अगर आपके पास कोई गाइड है, किरण है, आर्या है, जो भी है, तो उसको केवल आप सप्लीमेंट्री यूज कीजिए, उसको आप बेस किताब मत बनाइए। अगर आप उसको बेस किताब बनाएंगे तो आपका जो पढ़ाई का जो तरीका जो बिल्कुल चेंज हो जाएगा और वो आपको फ्रूट्स नहीं देगा जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठेंगे। पॉइंट ये नहीं है कि कौन आदमी किस किताब को पढ़ के सेलेक्ट हो रहा है, आप ये भी देखिए कि वो व्यक्ति उन किताबों को कितने वर्ष से पढ़ के पास हुआ है। तो 10 वर्ष तक, अगर 8 वर्ष का अगर आपका समय है, ऐसे बहुत से लोग हैं जो 8-8, 10 साल से देने के बाद अब सेलेक्ट हुए हैं, अगर वो आपको अब किताबें बताएंगे तो उनकी किताबों को अगर आप फॉलो करोगे तो आपको उतने वर्ष लगने हैं। शॉर्ट शॉर्ट फॉर्मूला जो है वो इन्हीं किताबों को लेकर आपको मिलेगा सक्सेस का, अन्यथा आपको नहीं मिलने वाला। आप इस पे यकीन कर लीजिए। सेकंड जो पार्ट है वो है वर्ल्ड हिस्ट्री का। वर्ल्ड हिस्ट्री भी रेनेसां पुनर्जागरण से प्रारंभ होता है और आजाद सेकंड वर्ल्ड वॉर से और उसके बाद तक की बातें इसमें दी हुई है। वर्ल्ड हिस्ट्री में पुनर्जागरण से लेके विश्व युद्ध और विश्व युद्धों के बाद से लेके ग्लोबलाइजेशन तक का पीरियड, यानी सोवियत संघ के विघटन तक का 1990 तक के दशक की बातें इसमें दी हुई है। तो इसको भी आपको अलग अलग पार्शन से करना, किताबों से आपको रिफर करना पड़ेगा। पुनर्जागरण का पार्ट, धर्म सुधार का पार्ट, ये जो टॉपिक्स है, जो पुराने वाले टॉपिक्स हैं, इनको आप जैन एंड माथुर की किताब से कर सकते हैं। इसके अलावा हिंदी में बहुत अच्छी किताबें उपलब्ध नहीं है जो आपको इसके बारे में बहुत अच्छा इंसाइट दे, तो आपको वही किताब पढ़नी होगी। जैन और माथुर की जो किताब है वो काफी मोटी किताब है इसमें, लेकिन पुनर्जागरण का पार्ट आपको ठीक से मिल जाएगा। लेकिन अगर आप इसको शॉर्ट में भी करना चाहते हैं तो एक गाइड चलती है आरएस के एग्जामिनेशन में, एनसी विश्नोई की गाइड, बहुत अच्छी किताब लिखी हुई है। उसमें भी पुनर्जागरण, धर्म सुधार, औद्योगिक क्रांति जो है काफी तफसील से अच्छे से सिलसिलेवार दिए गई। दरअसल वो किताब जो है एनसी विश्नोई की किताब जो है कैटलबी की विश्व इतिहास की जो किताब है उसको हूबहू रूप से लिखा गया है, तो काफी अच्छे और रोचक तरीके से लिखी हुई है। तो इन दोनों किताबों में से एक किताब आप ले सकते हैं। फ्रांस की क्रांति, अमेरिकी क्रांति से प्रारंभ करके द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति तक का जो पोर्शन है वो आपको कई अच्छी किताबों में मिल जाएगा। इसके लिए आपको जैन माथुर जैसी मोटी किताबें देखने की आवश्यकता नहीं है। आप दीनानाथ वर्मा की यूरोप का इतिहास का पोर्शन देख सकते हैं, लाल बहादुर वर्मा की विश्व इतिहास की झलक किताब आती है वो देख सकते हैं, बहुत ही रोचक लिखी गई है, शुद्ध रूप से हिंदी में लिखी गई है, पढ़ के भी आपको अच्छा लगेगा। एनसीईआरटी की, ओल्ड एनसीईआरटी की अर्जुन देव, इंदिरा अर्जुन देव की किताबें भी आप देख सकते हो, उसमें भी काफी डिटेलिंग से दिया हुआ है।
प्रथम विश्व युद्ध से लेके और सोवियत संघ के विघटन तक, मतलब सेकंड वर्ल्ड वॉर और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर वापस अगेन, उसके ऊपर नॉर्मन लोव की किताब है मास्टरिंग मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री। वो किताब इंग्लिश में आती है, उसका हिंदी ट्रांसलेशन हूबहू आपको स्पेक्ट्रम की विश्व इतिहास में मिल जाएगा। तो वो किताब को भी आप देख सकते हो, उसमें पॉइंट वाइज दिया गया है और बहुत ही सिलसिलेवार दिया गया है, काफी अच्छी तरीके से लिखी गई किताब है। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि कितने दुर्लभ तथ्य या कितने ऐसे चीजें आप निकाल के लाते हो जो बहुत कम लोगों को पता होती है। इंपॉर्टेंट ये बात है कि आप उन चीजों को पढ़ो जिनको आपका पेपर सेटर इंपॉर्टेंट मानता है। पेपर सेटर कभी भी ऐसी किताबें नहीं पढ़ेगा जिसमें बहुत अति दुर्लभ चीजें दी हुई हो। वो हो सकता है आप पढ़ने के दौरान, विद्यार्थी रहने के दौरान आपके मन में जरूर रोचकता रही कि ये बहुत अच्छी बात दी हुई है, लेकिन आपका पेपर सेटर ही बात जाने ये आवश्यक नहीं। तो इंपॉर्टेंट चीजें पढ़िए, परीक्षा में आने वाली चीजें पढ़िए, न कि दुर्लभ और वैसी चीजें पढ़िए जो आप जो है अपने दोस्तों के साथ बैठ के बता सको कि हम इतनी बातें इसके बारे में जानते हैं। तो परीक्षा पास करने के लिए ही आपको पढ़ाई करनी है, ज्ञानी ध्यानी बनने के लिए नहीं करनी। वर्ल्ड हिस्ट्री में इतनी बातें बहुत है। अब जो तीसरा पोर्शन है वो राजस्थान की हिस्ट्री का है। राजस्थान की हिस्ट्री में बहुत सी किताबें उपलब्ध हैं, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। कर्नल टॉड की एनल्स एंड एंटिक्विटीज ऑफ भी आपको हिंदी में मिल जाएगी, उसका ट्रांसलेशन वगैरह। लेकिन इतनी किताबें आपको पढ़ने की थी, मोटी किताबें जो 2 या 3 खंड में लिखी, उसको पढ़ने की आपको आवश्यकता है नहीं। आपको हुकुमचंद जैन की किताब है राजस्थान हिस्ट्री की, थोड़ी शॉर्ट में दे रखी है, एक बार आप उसको गो थ्रू हो जाइए। उसके बाद में गोपीनाथ शर्मा की किताब आती है, दशरथ शर्मा की किताब आती है, तो राजस्थान थ्रू एजेस, कोई भी एक किताब को आप रेफर कर सकते हो। इसके अलावा राजस्थान का इतिहास खासकर मध्यकालीन पृष्ठभूमि से अधिक पूछा जाता है, तो इसके लिए आपको हुकुमचंद जैन की किताब काफी अच्छी लगेगी। गोपीनाथ शर्मा की किताब से भी आप अलग से पॉइंट्स निकाल सकते हैं। इसके अलावा बहुत से लोगों ने आधुनिक राजस्थान के इतिहास पर भी शोध किया है, जो आपको स्क्रीन में नजर आ रही है। व्यास की किताब है, वर्मा की किताब है, जिसमें राजस्थान का स्वतंत्रता आंदोलन इत्यादि कैसे चला उस पर भी काफी बातें दी गई है। राजस्थान अध्ययन की किताबें जो पहले राजस्थान बोर्ड में चलती थी, उसमें भी राजस्थान की हिस्ट्री के कुछ अनछुए पहलू जो है वो उसमें दिए गए हैं। लेकिन आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि आपके सिलेबस में जो टॉपिक दिए गए पहले आपको उन्हीं को कवर करना है। एक बार कवर होने के बाद में अगर आपके हाथ में एलिमेंट्री नॉलेज आ जाता है, प्रारंभिक ज्ञान आ जाता है, तो फिर आप उस पर एड ऑन कर सकते हैं। बहुत ज्यादा जो है गहराई तक कुएं खोदने की राजस्थान के इतिहास में, राजस्थान इतिहास मर्मज्ञ बनने की आवश्यकता है नहीं। तो ये 3 खंड आप कम किताबों से कर सकते हो। उसके बाद में आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कीजिए, बारंबार आप रिवीजन कीजिए। Revision is the key to the success. अगर आप बार बार रिवाइज करोगे तो ही आपको सक्सेस मिलेगी। ज्यादा किताबें पढ़ोगे, एक या दो दो बार पढ़ोगे तो उसका कोई फायदा नहीं, आपका समय ही व्यर्थ होगा। तो पहला पेपर और दूसरा पेपर आपको किस तरह से करना है, आज के लिए इतना बहुत है। शुक्रिया।